So welcome back to JVR दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ एक बहुत ही टॉप एमएनसी कंपनी के अंदर जॉब जो कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर निकली है, Bank Of America के अंदर। जी हाँ, अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं डेफिनेटली आप यहाँ पे Apply कर सकते हैं। आपकी जो क्वालिफिकेशन है बहुत मिनिमम क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पे Apply कर सकते हैं, कोई स्पेशलाइजेशन डिग्री भी आपको यहाँ नहीं चाहिए। तो इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे एग्जैक्टली क्या स्किल सेट की डिमांड है, आपकी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होने वाली है और क्या प्रोसीजर होगा अगर आप ये जॉब चाहते हैं, जॉब लेना चाहते हैं, जॉब को Apply करने का प्रोसीजर। तो वीडियो को ना लास्ट तक जरूर देखें और जो भी पर्सन वीडियो को लास्ट तक देखता है वो मुझे कमेंट करके बताए क्या उसको ये जॉब मिली या नहीं। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। So welcome back to JVR, मैं Sachin Chauhan आपके लिए लेके आ चुका हूँ Bank of America recruitment 2022 की अपडेट। तो सबसे पहले बात करें प्रोफाइल की, तो Team Member आपकी प्रोफाइल होगी जहां पे आप ये जॉब को Apply करेंगे। सो, यहाँ पे मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ स्किल सेट की, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो देखो ये एक एमएनसी कंपनी है तो एवरीवन नो वेरी वेल आपकी जो कम्युनिकेशन है वो बहुत अच्छे लेवल के होने चाहिए, वर्बल एंड रिटन दोनों ही। अगर आपको बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड नॉलेज है तो डेफिनेटली आपके लिए एक्स्ट्रा एडवांटेज होने वाला है। अदरवाइज आपको बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर होना चाहिए, जिसके अंदर मैं एम एस ऑफिस और एम एस एक्सेल को इंक्लूड करके चल रहा हूँ। आपको बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर भी होनी चाहिए अगर कोई सी आर एम वगैरह आप यहाँ पे रन करते हो। अगर आपको यहाँ पे क्रेडिट कार्ड हो गया, Debit Cards हो गया, पासबुक हो गया, बैंकिंग सर्विस जितनी भी होती हैं उनकी अगर आपको बेसिक नॉलेज है तो आपके लिए बहुत अच्छा पार्ट होने वाला है। और ये सारी चीज़ें मैं आपको स्टार्टिंग में क्यों शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि I really want कि आप जब इस जॉब के लिए Apply करें अपने रिज्यूम के अंदर ये सारे स्किल सेट को ना मेंशन जरूर करें। आपने अगर पास्ट में कोई भी अपना काम किया हुआ है बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड तो उसको यहाँ पे जरूर मेंशन करें, या आपने कोई भी टेक्नोलॉजी वगैरह यूज़ करी है रिलेटेड टू बैंकिंग सेक्टर तो उसको यहाँ पे जरूर मेंशन करें। अब आप कहोगे कि सर हम तो यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट हैं, हम अपने रिज्यूम में ऐसी क्या चीज़ें मेंशन करें कि हमें ये जॉब मिल जाए। तो उन सभी कैंडिडेट को मैं बोलना चाहूँगा कि बेसिकली आपको अपने ऑब्जेक्टिव, अपने गोल, अपने स्किल्स के अंदर ना वो सब चीज़ें ऐड ऑन करनी पड़ेगी। जैसे मैंने बोला आपको एम एस ऑफिस, तो आप स्किल के अंदर एम एस ऑफिस लिख लीजिए। अगर आप यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट भी हैं, एम एस ऑफिस तो एक स्किल है तो you can easily add on your resume. अब ये सारे पार्ट मैं आज आपके साथ इस वीडियो में क्यों डिस्कस कर रहा हूँ, काफ़ी सारे लोगों के मन में ये बात आ रही होगी। उसका सबसे बड़ा रीज़न है आप। मैंने यहाँ पे लास्ट कुछ वीडियो में कमेंट्स देखे तो वहाँ पे जनरली ये देखा गया कि काफ़ी सारे लोग जॉब Apply करते हैं मेरे कहने पर, पर उनको जॉब नहीं मिलती। मैंने पूछा भाई जॉब क्यों नहीं मिली, क्या इशू था, तो पता चला उनको रिवर्ट बैक ही नहीं आया। उन्होंने मेरे कहने पे जॉब Apply कर दी ऑफिशियली वेबसाइट पे, एक एक दो दो महीने हो गए, उनको कोई रिवर्ट बैक ही नहीं आता। फिर मैंने एचआर से कनेक्ट किया, फिर मैंने उनसे पूछा कि भाई रिवर्ट बैक क्यों नहीं आ रहा, तो उन्होंने मुझे बहुत क्लियरली ये चीज़ डिस्क्लोज करी। बेसिकली वो यहाँ पे मैनुअली, मतलब एक एक पर्सन बैठ के एक एक रिज्यूम को नहीं देखता, यहाँ पे उनके सिस्टम होते हैं या आप उनकी एक कोडिंग होती है, बेसिकली एक एम एल ए आई प्रोग्रामिंग होती है, जहाँ पे आपने रिज्यूम डाला, उन्होंने अपना जॉब डिस्क्रिप्शन डाला, या आपका रिज्यूम या आपका जॉब का डिस्क्रिप्शन। अब इस जॉब के डिस्क्रिप्शन के जो स्किल सेट है, अगर आपके रिज्यूम में मैच हो गए तो आपके रिज्यूम को शॉर्ट लिस्टेड कर लिया जाएगा, अदरवाइज आपके रिज्यूम को रिजेक्ट कर दिया जाता है। कितना भी अच्छा रिज्यूम हो, पाँच साल के एक्सपीरियंस भी है और स्किल सेट मैच नहीं हुआ तो उसको रिजेक्ट कर देंगे ये लोग। तो आप समझ रहे हो, यहाँ पे जो आपका रिज्यूम है वो शॉर्टलिस्टेड होता है एक प्रोग्रामिंग के थ्रू, एंड देन आपको यहाँ पे एचआर के एंड से कॉल आती है। तो ये होता है प्रोसीजर एक जॉब को मिलने का स्टार्टिंग फेज में। तो इस प्रोसीजर को अगर आपको क्रैक करना है तो इन सब चीज़ों को ध्यान रखना पड़ेगा। Now come to the part responsibility. तो Bank Of America है, बैंकिंग का रिलेटेड आपका काम होने वाला है, तो आपकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बैंकिंग से रिलेटेड होने वाली है। इसमें सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कस्टमर एक्विजिशन, या कस्टमर की प्रोएक्टिवली आपको सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन देना है। अगर फॉर एग्जांपल किसी पर्सन का Debit Cards नहीं चल रहा तो आपको यहाँ पे अपडेट करना है कि आपका Debit Cards इस रीज़न से नहीं चल रहा, मेल करना है या आपको कॉल आई है तो आपका कॉल पे इसका आंसर भी देना है। तो इस टाइप का आपका वर्क होने वाला है। अब ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई ना, बहुत सिंपल और लोकल लैंग्वेज में बताई है। यहाँ पे आप देख भी रहे होंगे कि ऑफिशियली वेबसाइट पर किस तरीके से डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, तो आप यहाँ से ज़रूर चेक करें। वर्क टाइमिंग की बात करें ट्वेंटी फोर इंटू सेवन होने वाली है, तो अगर कोई पर्सन नाइट शिफ्ट के लिए, इवनिंग शिफ्ट के लिए कंफर्टेबल है तो वो यहाँ पे जॉब कर सकता है। एक एमएनसी कंपनी है तो आपका जो सैलरी पैकेज है वो बहुत ज़्यादा औसम होने वाला है। अगर आप मेरे से मंथली सैलरी पूछोगे, it is around thirty five to forty five thousand rupees per month as a fresher. तो बहुत ज-, अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसे जल्दी से जल्दी यहाँ पे ग्रैब करें। अगर आपको ये जॉब अपडेट पसंद आई तो जल्दी से Apply करें और इसी टाइप के मोर रेलिवेंट कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मैं Sachin Chauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। Till then keep learning, keep growing and keep watching JBR।